अभी अभी एक breakingnews आ रही है। बिहार से चलने वाली इस ट्रेन में हो गया है बड़ा हादसा और इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी हम देंगे। यह बड़ा हादसा कैसे टला, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हुए उससे पहले हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए तो SUBSCRIBE अवश्य कर लें। बिहार से होकर के अभी कई ऐसी ट्रेन चल रही है, लेकिन बिहार में ही चलने वाली पटना से जयनगर के लिए इंटरसिटी एक्सप्रेस में बड़ा हादसा होते होते रह गया। पटना से जयनगर आ रही इंटरसिटी ट्रेन की एक बोगी स्टेशन पहुंचकर हादसा का शिकार हो गई। इस ट्रेन की एक कोच स्टेशन पहुंचने से पहले जयनगर में पटरी से उतर गई। ट्रैक पर ट्रेन की चपेट में सांड के आ जाने के बाद यह घटना हुई। हालांकि हादसे में यात्रियों को किसी तरह का नुकसान की सूचना नहीं आई है। घटना रविवार की रात को हुआ है और लगभग सवा दस बजे की बताई जा रही है। सूचना मिलते ही रेलवे के अधिकारी इसके नेतृत्व में पहुंचे, जहां पर पाया गया कि कोच के कुछ पहिए पटरी से उतर चुके हैं। रेल अधिकारी के अनुसार ट्रेन पटना से जयनगर आ रही थी। ट्रेन शहर के शहीद चौक के निकट गुमटी नंबर उनचालीस से गुजरने वाली थी, तभी अचानक पटरी के बीच एक सांड आ गया। ट्रेन की चपेट में आ जाने से सांड की कटकर मौत हो गई। वहीं हादसे में इंजन से दूसरी बोगी पटरी से नीचे उतर गई। स्टेशन अधीक्षक बताते हैं कि यात्रियों की कोई क्षति नहीं हुई है और ट्रेन मार्ग क्लियर कर दिया गया है। खबर लिखे जाने पर रेलकर्मी तुरंत इस घटनास्थल पर पहुंचे और यहां का जायजा लिया। तो ये था आज का अपडेट। नए अपडेट के लिए और इसी तरह की लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE अवश्य कर लें।